पेपर टफ है, कैलकुलेटिव है, पैटर्न चेंज हो गया है हमारा, डीआई जो है वो सभी आ रहा है, तो इतने में अगर किसी स्टूडेंट कोई अगर सपना देख रहा है 200 में 200 लाने का, तो वो टारगेट आप कैसे लेकर आओगे, कैसे आएंगे आपके 200 में 200? जैसे कि आप मेरा स्कोर जानते हो कि cgl मेंस में मैंने 227 स्कोर किया है 200 में, ठीक है। पेपर चाहे कितना भी टफ हो जाए, टफेस्ट शिफ्ट में भी आ जाए, चाहे आपके 10 सवाल भी शिफ्ट में गलत क्यों ना हो, लेकिन फिर भी जो है आपके नंबर आ सकते हैं। तो वो कैसे आ सकते हैं, हमें इस बात पे फोकस करना है, ठीक है। क्या हमें स्टेप्स उठाने होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसके लिए दो कदम पर आपको ध्यान देना होगा। दो ही स्ट्रेटजी है मेंस की जो सबसे ज्यादा काम आती है, ठीक है, जो एक टॉपर की स्ट्रेटजी होती है। स्ट्रेटजी नंबर वन कि आपको स्मार्ट अप्रोच और खतरनाक कंसेप्ट के साथ काम करना पड़ेगा, और दूसरा कि जबरदस्त प्रैक्टिस। एक बात को जान लो, ये दो ही चीजें हैं जो आपको मेंस में रैंकर भी बना सकता है और मेंस में आपको सिलेक्शन भी दिला सकता है। कंसेप्ट जितने पक्के होंगे, जितने धुआंधार होंगे, उतने ज्यादा टॉप पर जाओगे, और कंसेप्ट के अच्छे होने के कारण मॉक में भी कम समय में वो सवाल लगा पाओगे, ठीक है। कभी भी किसी भी स्टूडेंट का सिलेक्शन किसी टीचर की वजह से नहीं होता, इस बात को ध्यान रखें। अकेला फैक्टर कोई टीचर, कोई इंस्टीट्यूट, कोई किताब नहीं होती है। उसका जो <clears throat> कंप्लीट फैक्टर, अगर मान लो कि वो रैंक लेकर आ रहा है तो उसमें जिम्मेदारी उसकी खुद की भी होती है, और वो खुद भी रीजन होता है एक टॉपर बनने का, वो खुद को भी टॉपर बनाता है अपनी मेहनत की वजह से, ठीक है। जब cgl 2019 का मेंस था, जिस मेंस की मैंने तैयारी की थी, उसमें मैं, मेंस में मैं आपको बताऊं, मैंने बच्चों को देखा था दिन रात एक करते हुए, ठीक है, एक एक दिन में तीन तीन चार चार प्रैक्टिकल मॉक लगाते हुए, भाई साहब दो दो घंटे की एक मॉक, ठीक है, फिर उनको एनालाइज करना। तो आपको मॉक तो लगाना है, नो डाउट लगाना है, अगर आपको टॉपर बनना है तो आपको मॉक लगाना पड़ेगा और न्यूमरस मॉक लगाना पड़ेगा जिसकी कोई लिमिट नहीं होगी। लेकिन वो जब मॉक लगाओगे तो कहीं डिप्रेस ना हो जाओ अपने स्कोर से, कहीं स्कोर ही 90-80 ना आना शुरू हो जाए, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि कंसेप्ट नहीं है। अगर 2 साल की तैयारी कर रहे हो, 3 साल की तैयारी कर रहे हो, अलग-अलग जगह से कोचिंग भी ले रखा, लेकिन अगर वो कंसेप्ट नहीं है तो मॉक देना भी बेकार हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखो। एक मॉक दोगे, 2 मॉक दोगे, 10 मॉक दोगे, उसके बाद मॉक को बंद करके रख दोगे, ठीक है।